Okay, so hello learners, welcome back to this brand new lesson. बात करेंगे Finance Commission की, UPSC, JPSC and State PCS क्या होता है हमने डिस्कस कर लिया था। उसके पहले हमने Election commission भी कंप्लीट कर लिया, नहीं देखा तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, है ना, डेफिनेटली आप जा करके क्लिक करें एंड देखें उनको जा करके। बात करेंगे आज Finance Commission की। आर्टिकल 280 UPSC का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बड़े बड़े क्वेश्चन यहाँ से आए हैं, हमको यहाँ पर से बेसिकली निकाल के लेकर के जाने हैं सर एंड मैम। एंड अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा कर के ज्वाइन करो, मज़ा आपको आ जाएगा, ठीक है। सब कुछ वहाँ पर फ्री में इतना अवेलेबल है। तो मैंने आपसे पहले कहा था UPSC के लिए कोचिंग्स की ज़रूरत नहीं है सर एंड मैम, UPSC के लिए कोचिंग्स नहीं चाहिए, आपको गाइडेंस चाहिए ना, तो वो तो आपको मिल ही रही है। तो जाए और ज्वाइन करें टेलीग्राम को। बात करते हैं आर्टिकल 280 के अंदर बेसिकली Finance Commission का गठन होता है। It's a quasi judicial आपके व्हाट अ बॉडी। तो इसको कौन अपॉइंट करता है? राष्ट्रपति महोदय करते हैं एवरी फिफ्थ ईयर, यानी कि हर 5 साल में, ठीक है, as he may deem feel, feel necessary. बात करें कंपोजिशन की तो सर एंड मैम देखिए, uh, इसका एक चेयरपर्सन होता है, एक चेयरमैन होता है, 4 अदर मेंबर्स होते हैं, यानी कि टोटल मिलाकर के 5 मेंबर ये बॉडी है, मल्टी मेंबर आपकी ये बॉडी है, ठीक है। एंड ये होल्ड करते हैं, अ, ऑफिस, अ, जब तक आपके प्रेसिडेंट इसको नहीं बताते, राइट। तो प्रेसिडेंट के अकॉर्डिंग ही ये जो अपना टाइम पीरियड पूरा होल्ड करते हैं, ऑफिस होल्ड करते हैं। एंड ये री अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल है, समझ गए। री अपॉइंटमेंट के लिए ये है क्या आपके एलिजिबल सर एंड मैम, बहुत ज़रूरी चीज़। कॉन्स्टिट्यूशन ने ऑथोराइज किया है पार्लियामेंट को कि वो क्वालिफिकेशन बता सकते हैं किनकी, कमीशंस के मेंबर की, एंड कि वही इनका मैनर, उनके किस तरीके से अपॉइंटमेंट होगा, सिलेक्शन होगा उसका, उसकी जांच उसकी, उसकी कौन करेगा आपके रा-, पर, ये कौन, पार्लियामेंट, राइट। ये बहुत ज़रूरी डिफरेंस है बिटवीन आपके डिफरेंट बॉडीज और इसमें, ठीक है। तो पार्लियामेंट ने कुछ डेफिनेटली, अ, क्वालिफिकेशंस तो रखी है चेयरमैन के लिए और कमीशंस के मेंबर के लिए। तो, तो चेयरमैन के लिए, अ, he should be a person who has experience in public affairs, और जो 4 अदर मेंबर्स है should be selected from amongst these things. क्या क्या है वो, ठीक है। तो एक तो जज होगा High court का, और या फिर High court के जज होने का, अ, क्वालिफिकेशन रखता होगा। दूसरा, a person who has specialised knowledge in finance and accounts of the government, and उसके अलावा, अ, कोई मेंबर का फाइनेंशियल मैटर्स या एडमिनिस्ट्रेशन में एक्सपीरियंस है, आईएएस हो गए, आईपीएस हो गए या कोई और चीज़, ठीक है। एंड एक स्पेशल नॉलेज का पर्सन जिसकी इकोनॉमिक्स में, तो एक अर्थशास्त्री हो गए होगा, because ultimately it's a finance commission, finance ही तो संभालना है आपको, ठीक है, तो उससे रिलेटेड है। ओके, तो Finance Commission के कुछ रोल्स होते हैं जो कि कुछ रिकमेंडेशंस हैं राष्ट्रपति को वो देते हैं, जैसे कि भाई जो नेट प्रोसीड्स हैं, टैक्स कितने आए हैं, उसमें से सेंटर को कितने मिलेंगे एंड स्टेट को कितने मिलेगा पैसा, ठीक है। तो उसको डिस्ट्रीब्यूशन, डिवोल्यूशन जिसको हम बोलते हैं, उस पर रिलेटेड काम करेगी, एंड कि, किस शेयर में उनके पास जाएगा, ठीक है। Principle that, the principles that should govern the grants in aid to the state, कि जो पैसा दान में देते हैं, दान में मतलब Don't take it in a wrong sense, but grants होती है स्टेट के द्वारा, इन रिटर्न कुछ लेते नहीं है, उसलिए तो कंसोलिडेटेड से आता है वो इसलिए। उसके अलावा बात करें तो measures needed to augment consolidated fund of a state to supplement the resources of the panchayat and municipalities in the state on the basis of state finance commission. सारे मैटर्स राष्ट्रपति के द्वारा रिफर किए जाते हैं in the interest of the sound finance. तो 1960 से ये commission grants also suggested grants for आपके असम, बिहार, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल, जिनके नेट्स प्रोड्यूस होती है, उनके नेट्स प्रोड्यूस उन, उन हर साल, ठीक है, जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है जूट, जूट प्रोडक्ट्स को लेकर के, उनको लेकर के, ठीक है। उसके अलावा these grants were given for a temporary period of ten years, लेकिन उसके बाद फिर वही सब चीज़ें। The commission submit its report to the president and इसके कुछ एडवाइजरी रोल्स हैं वो देख लेते हैं। तो अगर हम बात करें तो इसके जो रिकमेंडेशंस होते हैं सर एंड मैम, वो एडवाइजरी नेचर के ही होते हैं, ना कि वो बाइंडिंग होते हैं गवर्नमेंट के ऊपर। एक तो बात आपको ये रखनी है सर एंड मैम, ठीक है। दूसरी बात करें तो डॉक्टर पी वी राजमन्नार, तो ये बेसिकली आपके मेंस में काम आता है, इस तरीके के प्री में नहीं आते। तो चेयरमैन जो होगा of the fourth finance commission, जो चेयरमैन थे बेसिकली फोर्थ Finance Commission, ने कहा था कि since the finance commission is a constitutional body expected to be quasi-judicial, its recommendation should not be turned down by the government unless there are very compelling reasons. तो बेसिकली ये होता भी है यार कि Finance Commission की इतनी तो चलती है कि वो उसके आसानी से आप रिजेक्ट नहीं कर सकते हो, अगर रिजेक्ट करोगे तो फिर बाकायदा उसका रीज़न देना पड़ेगा, ठीक है। तो उस चीज़ को लेकर के तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने Finance Commission को एक balancing wheel of a fiscal federalism का है। क्या कहा है? Balancing wheel of a fiscal federalism, क्योंकि स्टेट का भी तो रोल है इसमें। हावेवर 2014 से लेकर के इसका जो रोल है सेंटर स्टेट फिस्कल रिलेशंस को लेकर के वो अंडरमाइन किए गए हैं erstwhile by the erstwhile planning commission 2014 के पहले, क्योंकि प्लानिंग कमीशन में वो एक non non constitutional non statutory body थी, उसको एक हाई कमांड चलाता था किसी पार्टी का, है कि नहीं है? बिल्कुल। पीवी राजमन्नार बेसिकली उन्होंने चेयरमैन थे, उन्होंने हाईलाइट किया कि overlapping functions and responsibility of the finance commission and erstwhile planning commission को नलीफाई कर दिया गया, बाद में नीति आयोग आ गया, ठीक है। तो इसको लेकर के अब ये थोड़ा सा ज़रूरी है, मुझे पता है ये थोड़ा सा रट्टाफिकेशन आपका रहेगा, लेकिन थोड़ा सा ज़रूरी है, इसलिए रटना पड़ेगा सर एंड मैम। तो इसको बार बार याद करो, टेलीग्राम पे आ जाना, ट्रिक्स बता देंगे आपको, है ना। तो इसको लेकर के कि भाई फर्स्ट जो आपका Finance Commission है उसके चेयर कौन थे, तो के सी नियोगी थे। सेकंड के बात करें तो के के संथानम थे, तो ये याद रखना। थर्ड के आप ए के चंदर, फोर्थ के तो अभी हमने डिस्कस भी किया था पी वी राजमन्नार, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ की बात करें तो महावीर त्यागी, सिक्स्थ की बात करें ब्रह्मानंद रेड्डी, सेवन्थ जे एम शेलत हमारे, उसके अलावा Y B Chavan, N K P Salve ninth के हैं।
उसके बाद हमारे के सी पंत, हमारे tenth tenth finance commission, eleventh के ए एम खुसरो, ट्वेल्थ के डॉक्टर सी रंगराजन, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हुए हैं, आरबीआई के गवर्नर, है ना। बात करें उसके अलावा थर्टीन डॉक्टर विजय केलकर, फोर्टीन के why we Reddy, N के सिंह, जो अभी फिलहाल 2026 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है ना। एंड uh, या इसके बाद कौन सा आएंगे, सिक्सटीन Finance Commission, और उसके चेयरपर्सन कौन होंगे बताना मुझे ज़रा, है ना। क्या डिक्लेयर कर दिया क्या उनको अभी तक, चलिए बताइएगा। आर्टिकल्स की अगर हम बात करें Finance Commission को लेकर के, तो टू टू एट्टी के अंदर तो आपका Finance Commission गठित होगा, और टू एट्टी वन के अंदर रिकमेंडेशन जो Finance Commission राष्ट्रपति को, गवर्नमेंट को देता है, समझ गए। अच्छा, इसी में बात कर लेते हैं, Finance Commission कंप्लीट है आपका छः मिनट में। बात करते हैं goods and goods and service council, जिसको GST Council बोलते हैं हम। It's it's also a constitutional body आपके सर के 2019 के बाद से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आपके डेफिनेटली है। एंड ये अगर बताएं तो वन जीरो फर्स्ट, एक सौ एकवां जो आपका अमेंडमेंट आया था 2016 में, सॉरी 2016 में बात करते हैं, ना कि 2019, तो जीएसटी लागू हुआ, it's a new tax regime, है ना। जीएसटी के बारे में हमने बहुत कुछ डिस्कस भी किया था इकोनॉमी में, है कि नहीं है, बिल्कुल। बात करते हैं तो एक नया आर्टिकल लेकर के आएगा, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, article 279 A in the constitution, इसको इंसर्ट किया गया एंड राष्ट्रपति के पास ताकत दे दी कि वो एक GST Council बनाएगा by an order, and accordingly जो प्रेसिडेंट है इश्यू करता है ऑर्डर इन 2016 एंड काउंसिल को गठित करते हैं उस टाइम पे। And the secretariat of the council is located at New Delhi and union revenue जो सेक्रेटरी है, समझ लेना मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आते हैं रेवेन्यू सेक्रेटरी आपके, ये इसको क्या करेंगे एक्स ऑफिशियल चेयर सेक्रेटरी, ना कि चेयरपर्सन। चेयरपर्सन कौन होता है, फाइनेंस मिनिस्टर्स होते हैं। चेयरपर्सन कौन होता है, फाइनेंस मिनिस्टर यूनियन का। अभी स्टेट का शेयर कितना होता है, स्टेट का कितना होता है वर्सेस आपका यूनियन का कितना होता है, वो सब हम इसके अंदर देखेंगे। इसका विजन और मिशन तो वही है सर एंड मैम कि बस यार अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ कोऑपरेटिव फेडरेशन हो, अच्छा जीएसटी स्ट्रक्चर अच्छे तरीके से इसको इंप्लीमेंट कर दें। अब ये पूछते हैं, विजन विजन थोड़ी ना पूछेंगे, ये पूछेंगे आपसे क्वेश्चन, क्या पूछेंगे, ये पूछेंगे। तो सर एंड मैम इसके मेंबर्स कौन कौन होते हैं वो देख लो। तो सेंटर और स्टेट दोनों का है, तभी तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करते हैं। तो union finance minister as a chairperson, अभी तक इसका एक ही चेयरपर्सन बना है, वो होती है हमारी निर्मला सीतारमन, है ना। Union minister of state in charge की अगर हम बात करें, union minister of state in charge है, उसको हम बोलते हैं ना मिनिस्टर ऑफ स्टेट, तो वो भी इसके मेंबर रहते हैं। उसके अलावा बात करें आ, या minister in charge of finance और टैक्सेशन और एनी अदर मिनिस्टर जो कि स्टेट अपॉइंट करता है, ठीक है। तो स्टेट कोई को भी अपॉइंट कर सकता है उनकी तरफ, लेकिन मिनिस्टर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो member of the council from the states have to choose one amongst themselves to be the vice chairperson of the council and फिर उसका टर्म भी वही डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो जो काउंसिल है, जैसे कि आपकी सब मैंने बताया, वही अपना एक चेयर वाइस चेयरपर्सन कौन करते हैं, वाइस चेयर अपॉइंट कर लेते हैं वोटिंग वगैरह करा करके। एंड यूनियन कैबिनेट जो है also decides to include chairperson of the central board of excise customs as a permanent invitee. उसको वोटिंग राइट नहीं होते हैं। क्या बोला मैंने, जो आपका सीबीईसी है उसने जो चेयरपर्सन होता है सीबीईसी का, वो इसका परमानेंट इनवाइटी है। वर्किंग किस तरीके से होता है वो देख लो। तो इसका डिसीजन जो होता है, इनका डिसीजन विद काउंसिल, वो यहाँ पर सारे डिसीजन लिए जाते हैं। And one half of the member, जो आधे इसके मेंबर्स हैं सरन मैम, जो आधे इसके मेंबर्स हैं या जो आधे इसके members of the total member of the council is the quorum for conducting the meeting. यानी कि मान लीजिए कितने मेंबर्स होंगे इसके अंदर, मान लीजिए तीस लोग हैं, तो एटलीस्ट इसका कोरम फुलफिल होना चाहिए to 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 fulfil the आपके जो बात करते हैं कंडक्टिंग द मीटिंग्स, वोटिंग छोड़ो। Every decision of the council is to be taken by the majority of not less than three fourth, समझ गए? तो थ्री फोर्थ मेंबर्स वोटिंग करने ही करने चाहिए अगर कोई डिसीजन आपको लेना है तो, ठीक है। Weightage of the presented weighting, तो वेटेज किस तरीके से है, देखिए जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है, मैंने कहा था आपसे इसको ध्यान से सुनना, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास वन थर्ड पावर है, वन थर्ड वोटिंग पावर है, एंड जो आपके स्टेट गवर्नमेंट से ऑल स्टेट गवर्नमेंट्स उनके उनका वेटेज है टू थर्ड, समझ गए, टू थर्ड वोटिंग उनके पास पावर है। ओके, तो ये वही है कि भाई इनवैलिड किन आधारों पर नहीं होगी, तो vacant, defect of the appointment of the member, ये सब छोड़ो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है सरन मैम कि ये जो है टैक्सेस किस तरीके से लगाए जाएंगे by the centre, state and local body, उसको डिस्कस करेगा, है ना, क्योंकि वो सबमर्ज किसमें हो गया आपके जीएसटी में। The goods and services that may be subjected to GST और एग्जेम्प्ट, कौन कौन से तो एग्जेम्प्ट रहेंगे, कौन कौन से इंक्लूड रहेंगे। मॉडल जीएसटी लॉज बनाएंगे जो ताकि जो ये मॉडल जीएसटी लॉ होगा ताकि प्रिंसिपल्स ले कर देगा, पोर्शन कर देगा कि भाई बाकी के स्टेट्स अपने अपने बना लेना किसी तरीके से। हम्म okay. The threshold limit of the turnover below which the ये नहीं लगेंगे एग्जाम्प्ट, वो भी डिसाइड करेंगे। तो ये सब चीज़ें ना जीएसटी से रिलेटेड सारी की सारी चीज़ें कौन अपॉइंट कर, कौन करेगा बेसिकली आपका काउंसिल। अदर फंक्शंस की बात कर रहे हैं, कुछ अदर फंक्शन the council shall recommend the date on which the GST में लेविड ऑन पेट्रोलियम, अभी तक नहीं हुआ, and high speed diesel, motor spirit, petrol की जब हम बात करते हैं, and natural gas and aviation turbine fuel जो कि एरोप्लेन वगैरह में डलता है, तो ये अभी तक भी आपके एग्जाम्प्ट ही है। When there is a dispute with respect to the recommendation or their implementation, the council shall establish a mechanism to adjudication upon the dispute. इसके बात करते हैं, the council has the has to recommend the compensation. देखिए मान लीजिए जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ, ठीक है, जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ ना, अब इसके इंप्लीमेंट करने के कारण ना बहुत सारा टैक्स का लॉस हुआ किसको, स्टेट्स को, ठीक है, तो उसको कंपनसेशन कौन देगा आपका, आ, केंद्र देगा for the first period of five years, लेकिन नहीं दिया गया, दिया गया क्या, चलिए बताइएगा। Accordingly parliament enacted the law in 2017 and या क्या वो बेसिकली बोला था कि जो हमारे पार्लियामेंट है ना वो डिटरमाइन करेगा कितना कंपनसेशन किस स्टेट को देना है, एंड फिर पार्लियामेंट ने 2017 में इसको लेकर के आ गए। आर्टिकल 279 ए वन क्या कहता है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा for the within the sixty days of the appoint जो आपका कानून आया, ठीक है। इन द नेक्स्ट लेसन हम बात करेंगे national commission for S C and फिर फर्दर हमारे जो फर्दर टॉप फर्दर कमीशन है, ठीक है। तो पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। तो जब तक के लिए stay tuned and have a nice day and do join the Telegram.